दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप NSDL pan card agency को कैसे लेंगे। आप लोग एनएसडीएल के माध्यम से आप लोग किसी भी कस्टमर का मात्र फिंगरप्रिंट के माध्यम से पैन कार्ड को बना सकते हैं या फिर उसके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है तो आप आधार ओटीपी के माध्यम से भी उसके पैन कार्ड को इंस्टेंटली ही बना सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को करना क्या होगा, कस्टमर की कुछ डिटेल्स को फिल करना होगा। इसके बाद आप लोगों को कस्टमर का फिंगरप्रिंट लेना है और इसके बाद इंस्टेंटली ही आप लोग पैन कार्ड बना देंगे। और आप लोग पैन कार्ड को अप्लाई करने के 15 से 20 मिनट के अंदर आपने जो ईमेल आईडी दी है उस ईमेल आईडी पर उसका पैन कार्ड आ जाएगा और आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जो फिजिकली पैन कार्ड है वो 5 से 7 दिनों के अंदर आपके एड्रेस पर सेंड कर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों एनएसडीएल पैन एजेंसी लेने के लिए आप लोग डायरेक्ट यहां से अप्लाई नहीं कर सकते हैं। किस तरह से आप लोगों को अप्लाई करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दे दिया है, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप इस वाली वेबसाइट पर आ जाएंगे। या आप लोगों को किसी भी ब्राउजर में टाइप करना है नवनिर्मिति इंडिया डॉट कॉम तो आप इस वाली वेबसाइट पर आ जाएंगे और आप लोग इस पोर्टल को देख सकते हो। कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। यहाँ पर दोस्तों इस पोर्टल का आईडी और पासवर्ड लेने के लिए आपको कुछ रुपए पे करने पड़ेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर तीन तरह की आईडी दी गई हैं। कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं। सबसे पहली आईडी है रिटेलर की, इसके बाद डिस्ट्रीब्यूटर और सुपर डिस्ट्रीब्यूटर। अगर आप रिटेलर की आईडी लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर वन टाइम वन डबल नाइन का पेमेंट करना पड़ेगा, यानी कि एक सौ निन्यानवे रुपये का पेमेंट करना है और आप लोग किसी भी कस्टमर का पैन कार्ड यहाँ से बना सकते हैं। यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर की आईडी है, इसके लिए आप लोगों को दो सौ उनचास रुपये का पेमेंट करना है और आप लोग अपने नीचे अनलिमिटेड रिटेलर्स बना सकते हैं और आप इनसे अर्निंग कर सकते हैं और आप लोग किसी भी कस्टमर का पैन कार्ड भी बना सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है सुपर डिस्ट्रीब्यूटर की आईडी, जिसमें कि आप लोगों को टू डबल नाइन यानी कि दो सौ निन्यानवे रुपये का पेमेंट करना है और इसके अंतर्गत आप लोग अनलिमिटेड डिस्ट्रीब्यूटर और रिटेलर्स भी बना सकते हैं और रिटेलर डिस्ट्रीब्यूटर से भी अर्निंग कर सकते हैं। तो जो भी प्लान आप लेना चाहते हैं तीनों ही यहाँ पर दिए गए हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं आप लोगों को रिटेलर की आईडी लेके दिखा देता हूँ। तो रजिस्ट्रेशन के लिए आप लोगों को रजिस्टर वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको यहाँ पर अपना फुल नेम एंटर कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर एड्रेस में अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम फिल करना है। यहाँ पर आपको अपने एरिया का पिन कोड टाइप कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है। इसके बाद आपको इस लिस्ट में से अपनी स्टेट का नाम सिलेक्ट कर लेना है। स्टेट का नाम सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर कंपनी नेम या फिर शॉप नेम डाल देना है। अगर आपके पास कोई भी शॉप नहीं है या फिर कंपनी नहीं है तो आप अपना खुद का नाम भी यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर एंटर करना है और पैन कार्ड नंबर एंटर करना है। यहाँ पर आप लोगों को सिलेक्ट करना है रिटेलर, डिस्ट्रीब्यूटर या फिर सुपर डिस्ट्रीब्यूटर। और इसके बाद यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट का ही ऑप्शन आपको मिलेगा, आप लोग ऑनलाइन ही पेमेंट कर सकते हैं। सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद पे एंड रजिस्टर वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पर लिख के आ जाएगा account created, ID password has been successfully send to your email. यहाँ पर जो आपका आईडी और पासवर्ड है, आपने जो भी ईमेल आईडी दी है उसी ईमेल आईडी को आपको चेक करना है और वहीं पर आपका आईडी और पासवर्ड सेंड कर दिया गया है। इसके बाद आपको ओके वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से यहाँ पर इंटरफेस आ जाएगा। ये आपका रहेगा यूजर नेम, यहाँ पर ईमेल आईडी, इसके बाद मोबाइल नंबर, यहाँ पर अमाउंट आ जाएगा और यहाँ पर आप किस तरह से पेमेंट करना चाहते हैं वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि अभी यहाँ पर एक ही ऑप्शन दिखाई दे रहा है यूपीआई क्यूआर पेमेंट। इसके बाद आपको यहाँ पर पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आपके सामने पेमेंट पेज आ जाएगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको एक क्यूआर कोड दिखाई दे रहा है, इस क्यूआर को आपको स्कैन करना है और स्कैन करने के बाद आपको पेमेंट कर देना है वन डबल नाइन का। पेमेंट कंप्लीट होगा। यहाँ पर देखिए लिख के आ जाएगा योर अकाउंट एक्टिवेट सक्सेसफुली। इसके बाद ओके वाले ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर साइड में देखिए काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि NSDL manage, wallet manage, important link और लॉग आउट। तो यहाँ पर पैन कार्ड को अप्लाई करने के लिए इंस्टेंट पैन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले मोड सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर ई के वाई सी इंस्टेंट पैन का ऑप्शन आ जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट टाइप में न्यू पैन सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आप लोगों को आज जो भी कस्टमर का नाम है वो आधार कार्ड से सेम मैच होना चाहिए, वही यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर मेल या फिर फीमेल सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर मोबाइल नंबर देंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर ईमेल आईडी देना है और यहाँ पर दोस्तों पर पैन कार्ड आपको एक सौ सात रुपये का कूपन लगेगा। यहाँ पर मान लेते हैं अगर आपके पास रिटेलर आईडी है तो आपको एक सौ सात रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा और अगर आपके पास डिस्ट्रीब्यूटर की आईडी है तो आपका जो कूपन है एक सौ दो रुपये का पड़ेगा। वहीं अगर आपके पास सुपर डिस्ट्रीब्यूटर की आईडी है तो आपको यहाँ पर मात्र सौ रुपये का पर पैन कार्ड का कूपन पड़ेगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एक चार्ट भी दिया गया है, इस चार्ट में आप लोग पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देख सकते हो। अब यहाँ पर ये कूपन किस तरह से लेना है तो इसके लिए यहाँ पर आप लोगों को एड मनी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। एड मनी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आप जितने का भी कूपन परचेस करना चाहते हैं तो अमाउंट यहाँ पर फिल करना है और एड मनी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने क्यूआर कोड और यूपीआई आ जाएगी तो आपको उसी पर पेमेंट कर देना है। पेमेंट करने के बाद आपका जो मनी है वो यहाँ पर ऐड हो जाएगा। इसके बाद आपको इंस्टेंट पैन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और ये सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर एप्लीकेशन टाइप सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर कैटेगरी सिलेक्ट कर लेनी है। यहाँ पर आधार नंबर आपको फिल कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर टाइटल सिलेक्ट करना है, last name, first name, middle name और डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को फिल करना है और टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है तो आपके आधार ओटीपी के माध्यम से पैन कार्ड बन जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपको एक बायोमेट्रिक डिवाइस की आवश्यकता पड़ेगी और इसके बाद आपको फिंगरप्रिंट के माध्यम से पैन कार्ड को अप्लाई करना पड़ेगा। पैन कार्ड अप्लाई होने के बाद आप लोगों का जो पैन कार्ड है वो 15 से 20 मिनट के अंदर आपकी ईमेल आईडी पर आ जाएगा और इसके बाद सात दिनों के अंदर ही आपका जो पैन कार्ड है वो फिजिकली आपके एड्रेस पर सेंड कर दिया जाएगा। तो इस तरह से आप लोग फिंगरप्रिंट या फिर ओटीपी के थ्रू अपने पैन कार्ड को या फिर किसी भी कस्टमर के पैन कार्ड को इंस्टेंटली ही बना सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको किसी भी प्रकार की हेल्प की आवश्यकता हो या फिर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो, सवाल हो, तो आपको यहाँ पर देखिए हेल्पलाइन नंबर दिए गए हैं। ये दोनों ही हेल्पलाइन नंबर आप जब भी चाहें लगा सकते हैं। इनका जो टाइमिंग है वो नौ बजे से शाम छः बजे तक का है। तो आपको किसी भी तरह का सपोर्ट चाहिए हो या फिर इंक्वायरी चाहिए हो तो आप लोग इन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं। आपकी जो भी सवाल हैं वो आपको उनके जवाब मिल जाएंगे और साथ ही इनका जो कस्टमर सपोर्ट है वो काफ़ी अच्छा है। आप लोग जब भी कॉल करेंगे तो आपको इंस्टेंटली ही यहाँ पर रिप्लाई दिया जाएगा और आपके सभी सवालों के जवाब दिए जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ अब आप लोगों को कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। इसके अलावा आपको कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप हेल्पलाइन नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही और मिलते हैं दोस्तों फिर से किसी एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।